इंडिया जीतेगा एशिया कप जिहां आप सही सुन रहे हैं 27 अगस से शुरू होने वाले एशिया कप की भविश्वाणी हो चुके हैं जिसके मुताबिक भारत एशिया कप जीतने वाला है और भारत और पाकिस्तान के मुकाबले में भी भारत बाजी मानने वाला है ऐसा कहना है एक पूर्व क्रिकेटर का जिनके मुताबिक भारती टीम का दबदबा एशा कप में एक बार फिर होने वाला है और भारत पाकिस्तान का जो महा मुकाबला है जो कड़ा मुकाबला है उसमें भी भारती टीम पाकिस्तान टीम को चित कर देगी आप कौन है वो क्रिकेटर जिन्होंने ये कहा है कि भारती टीम एशिया कप जीतेगी आपको इस वीडियो में बताएंगे नमस्कार आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स फैक्ट और मैं हूँ आपके साथ दिव्यांशु जैस्वाद दरसल 27 अगस से एशिया कप की शुरुआत हो रही है जिसकी जो मेजबानी है श्रिलंगा कर रहा है बट उसका जो वेन्यू है वो यू एई है 27 अगस से 11 सितंबर तक एशिया कप खेला जाना है जिसमें भारत पाकिस्तान समेद कई एशिया की जो टीम है वो हिस्सा लेंगे और इसका सबसे बड़ा मुकाबला जो है 28 अगस को देखना होगा जब भारत और पाकिस्तान एक दूसरे से दुबई के मैदान में बिढ़ेगी 2021 टी-20 वर्लकप के बाद ये भारत और पाकिस्तान की पहली बिढ़नते और जिसमें 2021 के वर्लकप की जो मैच सा उसकी अगर बात की जाये तो भारत को 10 विकेट से एक करारी हाल मेरी थी और अब भारती टीम उस हार का हिसाब चुकाना चाहेगी बड़ इस महा मुकाबले से पहले ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान और खिलाडी रिकी पॉंटिंग ने एक बहुत बड़ी भविश्यवानी की है उन्होंने कहा है कि भारत और पाकिस्तान के बीच होने वाला जो मुकाबला है उसमें भारती टीम विजय रहेगी और की हैट्रिक जमाने वाली ऐसा कहना है रिकी पॉंटिंग का तो एक्जैक्ली उन्होंने क्या कहा है चलिए आपको बताते हैं दरसल रिकी पॉंटिंग ने कहा कि सिर्फ एशिया कप भी नहीं किसी भी टॉर्नमेंट में भारत से आगे पार पाना हमेशा कठिन होता है हाला कि हर बार जब हम T20 विश्व कप की बात करते हैं तो मुझे लगता है कि भारत ही सबसे बहतरीन टीम होगी बल्लेबाजी में उनकी गहराई निश्चित रूप से अन्य टीमों से बहतर है और मुझे लगता है कि भारत ही एशिया कप भी जीतेगी और साथी साथ उन्होंने ये जिनके मताबिक भारती टीम पाकिस्तान टीम पर विजय हासिल करेगी और साथी साथ एशिया कप पर भी अपना जो कबजा है वो जमाएगी अब आप इस भविश्वानी से कितना इतिफाक रखते हैं कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताईए साथी साथ कमेंट सेक् चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा